Jealousy एक तरीके की बीमारी है। जिसके मन में जेलसी होती है वो कभी खुश नहीं रह पाता है। उसके पास सब कुछ होता है फिर भी वो डिस्टर्ब रहता है, और जब वो डिस्टर्ब होता है तो वो दूसरों को भी डिस्टर्ब करता है, खासकर उस पर्सन को जिसके लिए उसके मन में जेलसी है। तो ऐसे पर्सन के साथ हमें क्या करना चाहिए, आज मैं बताऊंगी आपको कि ऐसी पांच चीज़ें जो आपको ऐसे पर्सन के साथ करनी चाहिए, कैसे आप उनसे डील करें इसके बारे में। Hello, my name is Priti and welcome to my channel Jazba. तो चलिए बात करते हैं जेलसी के बारे में। पहला पॉइंट ये है कि जो पर्सन आपसे जेलस रखता है, आपको उस पर्सन के अंदर किसी अच्छी चीज़ को नोटिस करना है। हर पर्सन में कुछ ना कुछ अच्छा और कुछ ना कुछ बुरा दोनों होता है। ऐसा कोई पर्सन नहीं होता है जिसके अंदर सिर्फ अच्छा अच्छा हो, या ऐसा कोई पर्सन नहीं है जिसके अंदर सिर्फ बुरा बुरा हो। यानी अच्छा और बुरा हर किसी के अंदर होता है। तो आपको उसके अच्छाई पर ध्यान देना है, आपको उसके अंदर जो चीज़ अच्छी है उसे नोटिस करना है। हम जिस चीज़ को नोटिस करते हैं, हम जिस चीज़ को देखने लगते हैं, वैसे ही हमारा नज़रिया हो जाता है और वैसी ही हमारे अंदर फीलिंग आने लगती है, वैसे ही हमारी सोच हो जाती है उस पर्सन के लिए। तो वो पर्सन आपसे जेलस रखता है, ये चीज़ आप जानते हैं, बट आप उसकी अच्छी चीज़ों को खोजिए, आप अच्छी चीज़ जो भी उसके अंदर है उसे नोटिस करिए और उसे अप्रिशिएट करिए। I know बहुत लोग ये कहेंगे कि, या बहुत लोग ये सोचते हैं कि जब वो पर्सन मुझसे जेलस रखता है तो फिर मैं उसकी अच्छी चीज़ों को क्यों नोटिस करूं या फिर मैं उसे अप्रिशिएट क्यों करूं। ये चीज़ हमें खुद के लिए करना है, उस पर्सन के लिए नहीं। क्योंकि जब हम किसी के अंदर अच्छी चीज़ों को देखते हैं, अच्छी चीज़ों को अप्रिशिएट करते हैं, तो इससे हमारा ही जो नेचर है ये पोलाइट होता है, इससे हमारा नज़रिया जो है वो पॉजिटिव बनता है। तो ये चीज़ें हमें अपने साथ और अपने लिए करनी है। जब हम उस पर्सन को थोड़ा अप्रिशिएट करेंगे, जब हम उस पर्सन की अच्छाइयों पर हमारी नज़र जाएगी, तो इससे वो पर्सन भी थोड़ा सा नम होगा, उसका जो बिहेवियर है वो भी थोड़ा पोलाइट होगा हमारे साथ, और ये चीज़ हमारे लिए ही अच्छी है। दूसरी चीज़ ये है कि जब हमें ये पता होता है कि सामने वाला पर्सन जो है ये हमें पसंद नहीं करता है, तो हम भी उसे लाइक करना बंद कर देते हैं और हमारे मन में भी कुछ वैसी ही फीलिंग आने लगती है जैसे कि वो हमारे लिए सोच रखता है, उस टाइप की सोच हम भी उसके लिए रखने लगते हैं। तो ये चीज़ आपको नहीं करनी है, आपको उसके अंदर की अच्छी चीज़ों को देखना है और उसको अप्रिशिएट करना है। इस जब हम ऐसा करना स्टार्ट कर देते हैं तो उस पर्सन में भी थोड़े चेंजेस आते हैं, चाहे वो थोड़े टाइम के लिए ही क्यों ना हो, बट उसका बिहेवियर हमारे साथ अच्छा हो जाता है। सेकंड थिंग ये है कि आपको ऐसे पर्सन के लिए थिंकिंग तो आपको अच्छी रखनी ही है, आपको उसके साथ बिहेव भी अच्छे से करना है, आपको उसके साथ वैसे ही बिहेव करना है जैसे कि आप बाकी लोगों के साथ करते हैं। जब आप उसके साथ वैसे ही बिहेव करेंगे जैसे आप बाकी लोगों के साथ करते हैं, तो उसका बिहेवियर भी आपके लिए सॉफ्ट होगा, इससे उस पर्सन की जेलसी भी कम होगी। बट अगर हम ऐसा करते हैं तो इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि हम कमज़ोर हैं या फिर हम उससे डरते हैं। इसका सिर्फ और सिर्फ यही एक मतलब है कि हम नेगेटिव चीज़ों को बढ़ाने से रोकते हैं, हम नेगेटिव चीज़ों को बढ़ावा नहीं देते हैं, हम पॉजिटिव चीज़ों को करते और सोचते हैं।
अगर हम भी उसी पर्सन के जैसे ही ट्रीट करने लगे, अगर हमारा बिहेवियर भी वैसा ही होने लगा या फिर हम उसकी चीज़ों को और ज़्यादा बढ़ावा देते हैं, तो ऐसे में नेगेटिविटी जो है ये बहुत ज़्यादा फैल जाती है और इससे प्रॉब्लम्स होती हैं। और हमें जो है प्रॉब्लम्स को बढ़ाने के लिए नहीं बल्कि उसको ख़त्म करने के लिए ट्राई करना चाहिए। हमें ट्राई करना चाहिए कि कैसे हम उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। थर्ड पॉइंट ये है कि उस पर्सन को जिस चीज़ से जेलसी है, मतलब आपके अंदर जो भी चीज़ें हैं जो उसको नहीं अच्छी लगती हैं, जिस चीज़ से उसे प्रॉब्लम है, जिस चीज़ से उसे जेलसी होती है, उस चीज़ का शो ऑफ आप उसके सामने ना करें। बहुत से लोग ये कहते हैं कि जलने वाले को और जलाना चाहिए, बट मुझे लगता है कि ये चीज़ सही नहीं है, मैं इससे एग्री नहीं। कोई पर्सन बीमार होता है तो क्या हम उससे हमें प्रॉब्लम होती है, हमें उससे सिंपैथी होती है। उसी तरीके से अगर कोई पर्सन ऐसा है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा जेलसी है तो उसके लिए भी हमें सिंपैथी रखनी चाहिए, क्योंकि ये भी तो एक बीमारी है। तो हमें ऐसे पर्सन को जला करके क्या मिलेगा? हमें ऐसे पर्सन को जलाने की और ज़्यादा कोशिश नहीं करनी चाहिए, उसे और ज़्यादा परेशान नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो ऑलरेडी बीमार है, वो ऑलरेडी परेशान है, तो हमें उसकी परेशानी को और ज़्यादा नहीं बढ़ाना चाहिए। जैसे हाँ, कोई पर्सन फिज़िकली बीमार होता है तो हम उसका बारे में अच्छी सोच रखते हैं या फिर हम उसके लिए सिंपैथी रखते हैं, वैसे ही हमें ऐसे पर्सन के साथ जो कि जेलस रखता है, जो कि मेंटली इस टाइप से की बीमारियों से घिरा है, उसके लिए भी हमें ऐसी सोच रखनी चाहिए, उसके लिए भी हमें सिंपैथी रखनी चाहिए। पर्सन आपसे जेलसी रखता है, वो पर्सन कुछ ना कुछ ऐसा बोलेगा या कुछ ना कुछ ऐसा करेगा जिससे आपको ये फील हो कि वो पर्सन आपको लाइक नहीं करता है या फिर वो आपको टांट करेगा, बट आपको उसमें कुछ भी अपना कोई भी रिप्लाई नहीं देना है, आपको उससे दूर रहना है। जितना हो सके ऐसे पर्सन को आपको इग्नोर करना है। ऐसे पर्सन की बातों पर आपको ध्यान नहीं देना है, आपको सीरियस नहीं होना है और जितना हो सके उनसे डिस्टेंस बना के रखना है। अगर ऐसा आप करते हैं तो हो सकता है उनके बिहेवियर में थोड़ा फ़र्क पड़े और नहीं भी पड़ेगा तो ये चीज़ आपके लिए बहुत अच्छी है। जेलसी एक ऐसी बीमारी है जिसके शिकार हर कोई कभी ना कभी हो ही जाता है, चाहे थोड़े टाइम के लिए ही हो, बट ये चीज़ हर किसी के अंदर आ ही जाती है। तो हमें दूसरों की चीज़ों पर ध्यान नहीं देना है, हमें अपने अंदर इस चीज़ को देखना है कि कहीं हम तो इस चीज़ के शिकार तो नहीं हो गए, कहीं हमारे अंदर ये चीज़ तो नहीं आ गई है। हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि अगर हम किसी की कोई भी अच्छी चीज़ को लेकर के अगर हम जेलसी रखते हैं तो वो अच्छी चीज़ हमारे तक कभी नहीं पहुंचेगी, क्योंकि जो अच्छी चीज़ है अगर उसको लेकर के हमारे मन में कोई भी गलत थिंकिंग आ गई या फिर उसको लेकर के हमारे अंदर जेलसी होगी तो वो चीज़ हमसे और ज़्यादा दूर हो जाती है। तो इसलिए जेलसी से आपको बचना है। जो चीज़ अच्छी है उसको आपको अप्रिशिएट करना है। जब हम अप्रिशिएट करेंगे तो हम खुद भी उसके और ज़्यादा करीब होते जाएंगे। जब हमारे अंदर जेलसी आ जाती है तो हमारा ध्यान जो है वो अच्छी चीज़ों पर नहीं जाती है। हमारे अंदर जो चीज़ अच्छी है उस पर हम ध्यान नहीं देते हैं और हम अपने आप को और ज़्यादा बेटर करने के लिए कोई भी ट्राई नहीं करते। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में। Thank you for watching. Bye bye.